नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका himachal learners hub में। तो कल तारीख थी थर्टी फर्स्ट ऑफ मई और कल के दिन वाई एस परमार यूनिवर्सिटी का JOAIT का जो typing test का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। मतलब इसका रिजल्ट तो रिटर्न का पहले डिक्लेयर हो गया था, बट इन्होंने शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट नहीं बुलाए थे टाइपिंग के लिए। बहुत टाइम लगा दिया इन्होंने, लगभग जनवरी या फरवरी मंथ में हमें मिल गया था रिजल्ट देखने को, बट उसके बाद अभी जाके जून स्टार्टिंग में शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट की लिस्ट देखने को मिली है। तो सारी बात करेंगे इसमें। सबसे पहले अगर बात करें इसके कोड के बारे में तो ये था पोस्ट कोड 206 और ये twenty first, twenty fourth of October को कंडक्ट करवाया था लास्ट ईयर, दैट इज़ 2021। इसके typing test की बात करें तो सिक्स्थ को इसका typing test है। सभी बच्चों का typing test जो है वो सिक्स को ही हो जाएगा, एक ही दिन रखा हुआ है इन्होंने typing test जो कि मंडे को है। और बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि उसी दिन इन, इन्होंने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी अपनी शेड्यूल करवाई हुई है, मतलब छः को ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो जाएगी। तो ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि कैंडिडेट्स बहुत दूर दूर के एरियाज़ के आते हैं, जैसे, अ, सोलन में है जाके ये तो कई कांगड़ा, चंबा, अ, फिर आपको कुल्लू के, मंडी के बहुत सारे एरियाज़ के बच्चे देखने को मिलते हैं, तो उनको बार-बार जाना नहीं पड़े। तो ये बात अच्छी है कि उन्होंने एक ही दिन दोनों, अ, चीज़ें रख ली हैं, भले ही बात की जाए typing test की और डॉक्यूमेंट वैल्यूएशन की। तो ज़्यादा बच्चे नहीं हैं, I think इन्होंने 10 बजे का टाइम रखा हुआ है, तो 10 से लेके 12 बजे, मुझे लगता है कि 12 बजे तक typing test हो जाएगा और 12 बजे से ये स्टार्ट कर देंगे डॉक्यूमेंट वैल्यूएशन का काम भी। पे देख सकते हो आप कि जो भी क्वालिफाइंग नेचर होता है, कोऑर्डिनेट बोर्ड भी हेल्ड करवाता है, वही उन्होंने क्वालिफाइंग नेचर रखा हुआ है, that is 30 words पर मिनट इंग्लिश में चाहिए और 25 वर्ड्स पर मिनट जो है वो हिंदी में चा-, होनी चाहिए आपकी स्पीड। बाकी यहाँ पे क्राइटेरिया बताया हुआ है, जो 15 मार्क्स का क्राइटेरिया होता है कि मार्क्स आपके कैसे कैसे डिवाइड किए जाएँगे। इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आपके पास बीपीएल है या फिर ईडब्ल्यूएस है या फिर आपका कोई और सर्टिफिकेट है, तो वो आपको जिस टाइम आपने फिल किया था फॉर्म उस टाइम का भी चाहिए, साथ ही में करंटली भी चाहिए एट प्रेजेंट, राइट। तो ये दोनों टाइम का आपको लेके जाना है। बाकी अगर आपके पास आपका लैंडलेस सर्टिफिकेट है तो वो भी चाहिए और उसकी ज़ीरोक्स कॉपीज़ भी ले लेना, दो ज़ीरोक्स कॉपीज ले लेना उसकी, क्योंकि सबॉर्डिनेट बोर्ड में तो दो लगती हैं, इनका कोई इतना पता नहीं है कि इस-, इसमें कितनी लगेगी, पर दो कॉपीज़ इसकी भी ले लेना। और साथ ही में अगर बात करें, बाकी ये सारे आप दे सकते हो, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो उसके मार्क्स भी काउंट हो गए, वो भी आप ले सकते हो। और साथ ही में आपने अपनी मार्कशीट, सर्टिफिकेट और जो भी आपने डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे शो किए हुए हैं वो सारे आपको ओरिजिनल प्लस उसका ज़ीरोक्स कॉपी भी आपको लेके जानी है।
आगे देखते हैं, लिस्ट देखते हैं हम कैंडिडेट्स की जो जो सेलेक्ट हुए हैं। तो सबसे पहले अगर जनरल कैटेगरी की बात करें तो जनरल कैटेगरी में हाईएस्ट मार्क्स थे 51.25 और यहाँ पे लोएस्ट की बात करें तो इन्होंने लगभग 50 स्टूडेंट्स उठाए हुए हैं। ठीक है, 50 स्टूडेंट्स जनरल कैटेगरी में उठाए हुए हैं, मतलब मिनिमम जो है वो 40 गई हुई है इसमें। और अगर पेपर की इसकी बात करें तो पेपर बहुत डिफिकल्ट था, उसके हिसाब से जिस भी बच्चे ने 51, 51, 55 तक मार्क्स लिए वो बहुत बड़ी बात है, क्योंकि पेपर में एक तो पेपर डिफ़िकल्ट बहुत था, उसमें प्रोग्रामिंग पूछी गई थी, प्लस सबसे बड़ी बात ये थी कि उसमें नेगेटिव मार्किंग भी थी। अगर पोस्ट की बात करें हम जनरल की, तो जनरल की पाँच पोस्ट थी, तो मतलब इन्होंने फाइव इंटू टेन तब इन्होंने फिफ्टी जनरल के स्टूडेंट्स बुलाए हुए हैं, मतलब जो one is to ten ratio follow की जाती है वही इन्होंने फॉलो की है। अगली बात करते हैं एससी कैटेगरी की, तो एससी का जो टॉपर था उसके 53.25 मार्क्स हैं और लोएस्ट देख लेते हैं हम, तो यहाँ पे लोएस्ट जो गई है वो है 33.75। Okay, then S C B P L की देख सकते हैं, तो S C B P L की मेरिट जो है वो इनकी हाईएस्ट ही लोएस्ट से स्टार्ट हुई है, मतलब कम है इनकी, देख सकते हैं आप, और 21 जो है वो लोएस्ट गई है। ओबीसी की बात करें तो ओबीसी की 46.25 है, लोएस्ट है यहाँ पे 33.75। अगर बाकी बीपीएल की बात की जाए तो बीपीएल में आप देख सकते हो 41.25 थी स्टार्टिंग और लोएस्ट 25 गई थी। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस में भी 54.25 जो टॉपर था उसके इतने मार्क्स हैं, और लोएस्ट की बात करें तो लोएस्ट 36.75। ओके, तो ईडब्ल्यूएस में भी दो पोस्टें थी हमारे पास, राइट, और दो पोस्टों के हिसाब से जो है वो 20 कैंडिडेट्स को कॉल करी गई है। तो ये सारा था शेड्यूल इसका। बाकी आपको जो है वो six Y S Parmar main campus जो है उनका मेन यूनिवर्सिटी जो है वो वहाँ पर पहुँचना है, वहीं typing test होगा और वहीं जो है वो डॉक्यूमेंट वैल्यूएशंस भी की जाएगी।